हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से KAMAL ACADEMIC COACH में। आइए आज फिर से कुछ नया सीखते हैं।
The lion and the mouse. आपने लॉयन की और माउस की कहानी, चूहे और शेर की कहानी तो सुनी होगी, वो मैं आपको आज पढ़ा रही हूँ। वो इस चैप्टर में आपकी लॉयन और माउस की ही कहानी है। एक शेर था, वो क्या है, जंगल में सो रहा होता है। तभी क्या होता है, वहाँ पर एक चूहा आ जाता है। तो चूहा शेर को देख के कहता है, ओ ये कितना बड़ा है, तो मैं इसके साथ खेलता हूँ, लेकिन मैं इसके क्या है, मुँह के पास नहीं जाऊँगा। अगर मैं इसके मुँह के पास गया तो क्या होगा, ये मुझे खा जाएगा। तो उसके उस, वो उसके ऊपर खेलने लग जाता है। तो खेलते खेलते क्या होता है, जब वो शेर के ऊपर खेलने लग जाता है तो खेलते खेलते वो उसके मुँह के पास पहुँच जाता है। और जैसे ही वो उसके मुँह के पास पहुँचता है, चूहा शेर के मुँह के पास पहुँचता है, तो क्या होता है, वो शेर जो है एकदम नींद से जाग जाता है। जब वो नींद से जाग जाता है तो वो उससे बोलता है, तुमने मुझे डिस्टर्ब करके जगा दिया है, तो मैं अब तुम्हें मारकर खा जाऊँगा। तो वो उससे कहता है, बहुत विनती करता है कि प्लीज़ मुझे आ, अभी छोड़ दो, मैं भी कभी ना कभी तुम्हारे काम आऊँगा। तो वो बोलता है कि तुम मेरे, मैं तो इतना बड़ा हूँ, इतना पावरफुल हूँ, और तुम मेरे क्या काम आओगे, तुम तो छोटे से हो, तुम मेरे कोई भी काम नहीं आओगे। चूहा बार बार शेर से प्रार्थना करता है कि मुझे क्षमा कर दीजिए और मुझे जाने दो। तो उसको, शेर को उसके ऊपर दया आ जाती है चूहे के ऊपर, और वो बोलता है ठीक है, मैं, मैं तुम्हें जाने देता हूँ, लेकिन आगे से कभी भी जब मैं सो रहा हूँ तो मुझे डिस्टर्ब मत करना। यह सुन के चूहा वहाँ से चला जाता है और अपने होल में, अपने बिल में चला जाता है। कुछ समय बाद क्या होता है कि माउस क्या देखता है कि जो लॉयन था वो एक जाल में फंसा हुआ था, और वो क्या है, वो उसमें से निकलने की कोशिश कर रहा था, लेकिन वो निकल नहीं पा रहा था। नेट में से निकलने की कोशिश कर रहा था, लेकिन वो निकल नहीं आ पा रहा था। अब वो वहाँ से क्या होता है, चूहा निकल रहा होता है, तो उससे बोलता है मैं बहुत ज़्यादा ताकतवर हूँ, लेकिन मैं अपनी ही कोई हेल्प नहीं कर पा रहा हूँ। शेर बोलता है मैं इतना ताकतवर होने के बाद भी इसको, जो जाल था, नेट था, उसको नहीं काट पा रहा हूँ। तो चूहे से बोलता है तुम कुछ कर सकते हो। ये सुनकर क्या करता है, चूहा नेट को काटना शुरू कर देता है। उसके पैने पैने दांत होते हैं, उससे उसको नेट को कुतरना शुरू कर देता है, और धीरे, थोड़ी देर बाद ही उसको, शेर को जो है नेट से आज़ाद कर देता है, फ्री कर देता है। तो फिर जब उसमें से, जाल में से शेर बाहर निकलता है तो वो बोलता है तुम तो बहुत ज़्यादा यूज़फुल हो। जो छोटे क्रिएचर्स होते हैं, छोटे एनिमल, ऐसा नहीं है कि बड़े ही क्रिएचर्स जो है काम आते हों, छोटे जो एनिमल होते हैं वो भी बहुत काम के होते हैं। तो जब, और मेरे को तुमने बाहर निकाला है, तो उसको शेर जो है माउस को, चूहे को थैंक यू कहता है।
इसके बाद जब चूहा शेर को आज़ाद करा देता है तो शेर बोलता है, आज से हम दोनों दोस्त हैं, तुम मेरी बॉडी पर मेरे ऊपर खेल सकते हो, लेकिन कभी भी मेरे मुंह के पास, मेरे फेस पर मत खेलना। तो इस कहानी से हमें क्या शिक्षा मिलती है? इस कहानी से हमें ये शिक्षा मिलती है कि कभी-कभी क्या है, हमें बड़ी-बड़ी चीज़ों की आवश्यकता नहीं होती है, छोटी-छोटी चीज़ों से भी काम चलाना पड़ता है, काम चल जाता है। जैसे जहाँ हमें सुई की ज़रूरत होगी वहाँ पे तलवार का काम, तलवार से काम नहीं करेंगे, और जहाँ तलवार का काम होगा वहाँ सुई की आवश्यकता नहीं होती है। तो छोटी-छोटी चीज़ें भी, छोटे-छोटे एनिमल्स भी हमारे लिए यूज़फुल होते हैं। Okay students, thank you.